किसी ने बड़ी कमाल की बात कही है दोस्तों, कभी न हार मानने की आदत एक दिन जीतने की आदत बन जाती है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है धर्मेंद्र वर्मा और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel Verma technical learning. आज का हमारा टॉपिक है दोस्तों KBC quiz in Hindi. KBC का फुल फॉर्म होता है दोस्तों कौन बनेगा करोड़पति। इस वीडियो में मैं 10 क्वेश्चन कवर करने वाला हूं, तो वीडियो को जरा सा भी पॉज मत कीजिएगा। अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। वीडियो पसंद आता है दोस्तों तो वीडियो को एक लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे आ ही गए दोस्तों तो प्लीज़ सपोर्ट करके सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। साथ में आप बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नए लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचते रहे। तो निम्नलिखित अभिनेत्री में से कौन सी श्रीलंका से हैं? Jacqueline Fernandez, Diana Penty, Lisa Hason या फिर एमी जैक्सन। राइट आंसर क्या है दोस्तों? Jacqueline Fernandez. Option number A को आप लोगों को याद रखना है। निम्नलिखित अभिनेत्री में से कौन सी श्रीलंका से है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? Jacqueline Fernandez. Option number A को आप लोगों को याद रखना है। सेकंड क्वेश्चन मैंने लिया है, इनमें से कौन से हिंदी मुहावरों का अर्थ किसी को बदनाम करना है? पानी डाल डलना, दूसरा है कीचड़ उछालना, रंग लगाना या फिर मिट्टी खोदना। राइट आंसर सभी लोग जानते हैं दोस्तों, कीचड़ उछलना। इनमें से कौन से हिंदी मुहावरों का अर्थ किसी को बदनाम करना है? तो राइट आंसर क्या है दोस्तों? कीचड़ उछालना। ऑप्शन नंबर बी को आप लोग याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, पारंपरिक पोशाक फेटा किस अंग पर पहना जाता है? शाखा, छाती, कमर, हेड। राइट आंसर क्या है दोस्तों? हेड में। पारंपरिक पोशाक फेटा किस अंग पर पहना जाता है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? हेड आ जाएगा। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग इसमें याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सी टीवी शो कौन बनेगा करोड़पति पर जीवन रेखा था? त्रिगुणी, त्रिवेद, त्रिलोक या फिर त्रिमूर्ति। राइट आंसर क्या है दोस्तों? त्रिगुणी। इनमें से कौन सी टीवी शो कौन बनेगा करोड़पति पर जीवन रेखा था? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? त्रिगुणी। ऑप्शन नंबर ए को आप लोग इसमें याद रखोगे। अगला क्वेश्चन, इन खेलों में से कौन सा स्टैंड रैकेट नहीं है? बैडमिंटन, लॉ टेनिस, स्पेवेंट या फिर टेबल टेनिस। राइट आंसर क्या है दोस्तों? Table tennis. Option number D को आप लोग याद रखोगे। इन खेलों में से कौन सा स्टैंड रैकेट नहीं है? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? Table tennis. Option number D को आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन, भारत और सिंगापुर द्वारा संयुक्त रूप से किस नौसैनिक अभ्यास का आयोजन किया जाता है? मालाबार, वरुण, स्लिंक्स या फिर सीबेक्स। राइट आंसर क्या आ जाएगा? सीबेक्स। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग इसमें याद रखोगे।
भारत और सिंगापुर द्वारा संयुक्त रूप से किस नौसैनिक अभ्यास का आयोजन किया जाता है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? सिम्बेक्स। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग याद रखोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन मुख्यमंत्रियों में से कौन गंगाधर राव का मध्य नाम है? सिंधा रमा रामायह, मनोहर पर्रिकर या फिर देवेंद्र फडणवीस या फिर विजय रूपानी। राइट आंसर क्या है दोस्तों? Devendra Fadnavis. Option number C को आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन मैंने लिया है, निम्न में से कौन सा हार्मोन्स लव हार्मोन्स भी कहलाता है? ऑप्शन देख लीजिए, प्रोजेक्टिसरोन, दूसरा है रेस्टोरेंट रोन या फिर इंसुलिन या फिर ऑक्सो ऑक्सोटिन। राइट आंसर क्या आ जाएगा? ऑक्सीटोसिन। ऑप्शन नंबर डी को आपको याद रखना है। निम्न में से कौन सा हार्मोन्स लव हार्मोन्स भी कहलाता है? तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? ऑक्सीटोसिन। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग याद रखोगे। अगला क्वेश्चन देखिए, किस ओलंपिक खेलों में बैडमिंटन ने पदक खेल के रूप में पेश किया था? अटलांटा उन्नीस सौ छियानवे, न्यूरिक उन्नीस सौ बहत्तर या फिर सियोल उन्नीस सौ अट्ठासी या फिर बार्सिलोना उन्नीस सौ बयानवे। आंसर में क्या आ जाएगा? बार्सिलोना उन्नीस सौ बयानवे। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग याद रखोगे। किस ओलंपिक खेलों में बैडमिंटन ने पदक खेल के रूप में पेश किया था? तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? बार्सिलोना उन्नीस सौ बयानवे। ऑप्शन नंबर डी को आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा डेक्कन में बोली जाने वाली उर्दू भाषा की एक बोली है? ऑप्शन देख लीजिए, वहरादी, अहिरानी, कुंडी या फिर दक्षिणी। ऑप्शन को आप लोगों को कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है दोस्तों कि इसका राइट आंसर क्या आएगा। I hope दोस्तों वीडियो आप लोगों को यूजफुल लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल पे आई गए दोस्तों तो प्लीज़ सपोर्ट करके ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में आप बेल आइकन को भी प्रेस रखिए ताकि मेरी हर नए लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचते रहे। मैं मिलता हूं अगला वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।